हेलो दोस्तों, पूजा कंप्यूटर में आपका स्वागत है। मैं हरीश आज आपको टॉपिक बताएंगे ऑनलाइन लगान के बारे में। हम ऑनलाइन रसीद जब काटते हैं तो क्या होता है, 90% जो होता है हमारा पेमेंट फेल्ड ही बता देता है दोस्तों। मतलब सक्सेसफुली हमारा प्रिंट जो रिसीविंग होता है इस पर नहीं निकल पाता है जब हम ऑनलाइन लगान ऑनलाइन रसीद काटते हैं तो तो उस स्थिति में हमारा रिसीविंग नहीं निकल पाता है। उस स्थिति में हम रिसीप्ट जो हमारा पेमेंट रिसिप्ट है, रसीद जो कटता है पेमेंट तो सक्सेसफुली हो जाता है दोस्तों, मगर रसीद फिर कैसे निकालें उसका प्रॉब्लम हो जाती है कि हम कैसे निकालें उसको। क्योंकि यहाँ पे देखिए ऑनलाइन लगान करते हैं तो देखिए यहाँ लंबित भुगतान के लिए हमको क्या वो लेना पड़ता है, देखिए मांगता है। जैसे हमारा ये ऑनलाइन भुगतान करने का ऑप्शन आता है, ऑनलाइन भुगतान हम इस पर करते हैं। देखिए यहाँ पे सुरक्षा कोड डाल दिया, तो इसको कैसे करते हैं पहले आपको पूरा प्रोसेस हम बताते हैं दोस्तों। गूगल क्रोम खोल लेंगे, गूगल खोलेंगे, यहाँ लैंड रिकॉर्ड टाइप करेंगे, ठीक है। लैंड रिकॉर्ड इंटर प्रेस कर दिया। लैंड रिकॉर्ड का भी देखिए विभागीय साइट जो है देखिए आ गया, बिहार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग आ गया। ऑनलाइन लगान, यहाँ से इस ऑप्शन पे जाके हम करते हैं, सुरक्षा कोड डालते हैं। देखिए यहाँ से आप लंबित भुगतान, हम पेमेंट तो यहाँ से करते हैं, ठीक है, पेमेंट करते हैं तो पेमेंट यहाँ से हो जाता है, वहाँ पे फेल ऑप्शंस बता देता है। तो उसके बाद हम क्या करते हैं, सुरक्षा कोड जो है ये करते हैं और लंबित भुगतान पर जाते हैं। यहाँ पे देखिए ट्रांजैक्शन आईडी पूछ रहा है। अब तो ट्रांजैक्शन आईडी तो हमारा मतलब जब हम अगर नेट बैंकिंग से करते हैं या डेबिट कार्ड से करते हैं तो ट्रांजैक्शन आईडी उसमें हमको नहीं दिखेगा दोस्तों, इसका ट्रांजैक्शन आईडी कुछ और होता है। तो अब ट्रांजैक्शन आईडी हम कहाँ से पता करेंगे, कैसे निकालेंगे? जब तक आप ट्रांजैक्शन आईडी नहीं डालिएगा जब तक यहाँ से आपको वो रिसिप्ट नहीं निकलेगा जो आपने रसीद काटा, उसके डिटेल्स आपको नहीं मिलेगा। तो उसको प्राप्त करने के लिए आपको हम तरीका बता रहे हैं दोस्तों। ये टॉपिक आपको टॉपिक कहीं पे नेट पे नहीं मिलेगा कि कैसे हम निकालेंगे इसको। मैं अपना एक्सपीरियंस आपको शेयर कर रहा हूँ कि कैसे इसको हम वो निकालेंगे रसीद। जो हमारा ट्रांजैक्शन फेल हो जाता है उसके बाद हमारा जो रिसिप्ट चाहिए, जो काटे हैं हमने रसीद, लगान किए हैं, पे किए हैं, उसका रसीद। यहाँ सिंपली ऑनलाइन लगान पे जाएंगे दोस्तों, यहाँ पे सुरक्षा कोड डालेंगे सात दो नौ, ऑनलाइन भुगतान करें पे जाएंगे। अपना जिला चूज कर लीजिएगा, उसके बाद अपना अंचल चूज कर लीजिएगा, जिसका आपने रसीद काटा उसका डिटेल्स आप डालिए। हल्का नाम डाल लीजिए, हल्का नाम आपका जो है। उसके बाद मौजा का नाम डाल दीजिए।
उसके भाग उसके बाद आप भाग वर्तमान डालेंगे। अगर आपको भाग वर्तमान पता करना है तो इस ऑप्शन पे आप पे जाके क्लिक कर सकते हैं। वहाँ पे खाब यही चीज़ पूछेगा, जिला पूछेगा, आपका अंचल पूछेगा, हल्का नाम पूछेगा, मौजा पूछेगा और खाता नंबर पूछेगा। उसके बाद आपका भाग वर्तमान और पृष्ठ संख्या आपको शो कर देगा दोस्तों। वहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं भाग वर्तमान संख्या और पृष्ठ वर्तमान संख्या। उसके बाद नोट करके आप यहाँ से देखिए इस ऑप्शन पे आपके यहाँ पे दिख रहा है भाग वर्तमान और पृष्ठ संख्या वर्तमान जानने के लिए जमाबंदी पंजी देखें। इस ऑप्शन पे जाइएगा, वो आपको मिल जाएगा भाग वर्तमान और पृष्ठ संख्या वर्तमान। तो ये हमने देख चुके हैं क्योंकि हमने पेमेंट कर चुका है, हमारा पेमेंट फंस गया है, हमारा रिसिप्ट नहीं निकल पा रहा है, हमें रिसिप्ट निकालना है। ट्रांजैक्शन आईडी वो पता कर कर हमें रिसिप्ट निकालनी है। यहाँ पे सिंपली खोजें बटन पे क्लिक करेंगे। देखिए आ गया हमारा नाम आ गया। यहाँ पे देखें का ऑप्शन आ रहा है, इस बटन पे क्लिक करेंगे। देखिए अब जब हम रसीद काटते हैं दोस्तों तो पेमेंट सक्सेस हो जाता है। तो पेमेंट सक्सेस होने के बाद देखिए पेमेंट का जो यहाँ पे देखिए पिछले भुगतान का विवरण, इस ऑप्शन पे आप आ जाइएगा। यहाँ देखिएगा आपका डिपॉजिटर आईडी दिखा रहा है, भुगतान संख्या, रसीद संख्या। देखिए यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी आपको यहीं से मिलेगा दोस्तों। इसी ट्रांजैक्शन आईडी को आप सिंपली कॉपी कर लीजिए या नोट कर लीजिए और इसको क्लोज कर देते हैं। अब देखिए क्या करना है, कैसे रिसिप्ट हमको निकालना है। क्लोज कर देंगे, फिर ऑनलाइन लगान पे जाएंगे। अब यहाँ देखिए सुरक्षा कोड जो मांग रहा है वो डालेंगे, लंबित भुगतान बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद जो हमने कॉपी किया ट्रांजैक्शन आईडी वो यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, कंट्रोल we या राइट क्लिक करके पेस्ट कर देंगे। उसके बाद वेरीफाई पे जाएंगे और देखिए यहाँ पे रसीद संख्या यहाँ पे आ गया। रसीद संख्या वर्ष इतना से इतना तक कट चुका है, भुगतान की तिथि इतना तारीख को है, कुल बीस रुपये हैं। यहाँ से देखें बटन पे क्लिक करिए, देखिए आपका रसीद कटा हुआ करंट 2021 का आपको मिल गया। यहाँ से आप सिंपली प्रिंट कर सकते हैं दोस्तों। मैं भी बहुत परेशान हुआ था इसको निकालने के लिए, क्योंकि पेमेंट कर दिया, अब रसीद किधर से निकालें भाई, ट्रांजैक्शन आईडी मिल ही नहीं रहा है, कहाँ से ढूंढे ट्रांजैक्शन आईडी। तो इस तरह से आप ट्रांजैक्शन आईडी को प्राप्त कर सकते हैं और अपना पेमेंट किया हुआ रसीद करंट का निकाल सकते हैं दोस्तों। वीडियो कैसा लगा दोस्तों? वीडियो अच्छा लगा लाइक सब्सक्राइब कीजिए, इतना तो बनता है। ऐसे ऐसे टॉपिक आपको लाते हैं दोस्तों कि आपको भी परेशानी का सामना न करना पड़े और आप आसानी से रसीद को निकाल सकते हैं दोस्तों। तो वीडियोस को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो आज के टॉपिक में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।